Cross cultural psychology topic is cultural adaptation. Cultural adaptation क्या होती है? कोई भी ऑल्ट्रेशन किसी स्ट्रक्चर की या फंक्शनिंग या प्रोग्राम ऑर्गेनिज्म की, इंसान की या किसी पौधे की या किसी जानवर की या ग्रुप भी कोई हो ऑर्गेनिज्म का, जो हमारी एबिलिटी को इम्प्रूव करता है कि हम सर्वाइव कर सकें और रिप्रोड्यूस कर सकें, ज़िंदा रह सकें और आगे नस्ल को चला सकें अपनी इन्वायरमेंट में। अब अगर ये तीर कमान चलाने वाला एक सहरा का बासी है या अफ्रीका का बासी है, जब वो न्यूयॉर्क में आएगा या वो पेरिस जाएगा या वो हुंजा में जाएगा तो ज़ाहिर है ना उसका ये लिबास होगा, ना वो तीर और कमान इस्तेमाल करेगा और बहुत मुमकिन है कि उसको और भी अपनी कुछ हैबिट्स चेंज करनी पड़े। तो ये एडेप्टेशन ज़रूरी होती है सर्वाइव करने के लिए। जब जानवर भी एक से दूसरी माहौल में जाते हैं, किसी के चिड़ियाघर में चले गए या किसी ने पाल लिया, तो हमने देखा जैसे मलेशिया से कोई एक बिल्ली ले आया और हम इंग्लैंड गए हैं तो हमारी एक बिल्ली थी, तो हमने कहा पाकिस्तान ले जाएं, तो उन्होंने कहा ये गर्म मौसम में एडेप्टेशन शायद ना कर सकें। ये जानवरों से लेकर इंसानों तक सब में होता है। तो ये पहले जो मैंने मिसाल दी मौसम की या फिज़िकल एडेप्टेशन की, वो बायोलॉजिकल एडेप्टेशन कहलाती है जिस्मानी सतह पे, और फिर Cultural Adaptation होती है। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, ये जो स्पेस में जाती हैं, इन्होंने वहाँ पे अपनी पर्सनल एक ली हुई है और ये कॉमन लाइसेंस के अंदर मौजूद है। तो वहाँ स्पेस में भी एक एडेप्टेशन है जो बायोलॉजिकल भी है और वहाँ इर्द गिर्द कोई कल्चर नहीं है, इसलिए वो कल्चरल नहीं है। Cultural Adaptation बड़ी इंटरेस्टिंग होती है। ये एक न्यूयॉर्क में चाय खाना है, उसका नाम ही शायद चाय बैठक या चाय खाना है। वो न्यूयॉर्क के बिल्कुल एक बहुत बड़े बिजनेस और कमर्शियल हब और बहुत पुरौनक इलाके में है, ब्रुकलिन में। और इसमें ये चाय खाने में कोई पाकिस्तानी कपल है हुंजा या चित्राल के, और उन्होंने वहाँ पे ये खोला है। इसमें तमाम बलोची, तमाम गिलगित के, तमाम बल्तिस्तान के, कश्मीर की एम्ब्रॉयडरी, सिंध की अजरक हैं, वो प्यालियों में दूध पत्ती सर्व करते हैं। उन्होंने कालीन बिछा के उस पर गाँव तकिए रखे हुए हैं। कोविड के दिनों में ये हुआ कि और मुल्कों में भी हुआ होगा, न्यूयॉर्क में कोविड के बाद ही गई थी, तो उसमें सड़क के किनारे फुटपाथ पे उन्होंने बेंच रख के या तख्त रख के उस पर कालीन, गाँव तकिए या चेयर्स और मेज़ें रखी हैं ताकि लोग खुली फ़िज़ा में बैठ सकें। तो अंदर जो उनका चाय खाना है उसमें किताबें हैं, उर्दू के नावल हैं, उर्दू की दास्तानें हैं, इक्का दुक्का कोई ट्रांसलेशन है, कोई हदीस की किताब है।
कोई बलोची या पश्तो शायरी है और बच्चों की कहानी है, और उन्होंने वहाँ पे इस तरह गाँव तक की और वो बिछाए हुए हैं, आप कहवा पिएँ, आप दूध पत्ती पिएँ, आप रस खाएँ। और वो रस जो हैं वो भी यहाँ की गुरमे बेकरी टाइप नहीं है, वो रस वो हैं जो पहाड़ी इलाकों में लोग एक सख्त वाले रस बिस्किट होते हैं चाय के साथ खाते हैं। बहुत खूबसूरत मुझे वो जगह लगी। अब जब कोई वहाँ से अजरक या स्कार्फ या कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी लेके जाता है तो वो Cultural Adaptation हो गई है एक चीज़ की। हम सीखते क्या हैं Cultural Adaptation में? सबसे पहले सलाम अलैक का तरीका, हेलो कहना है, गुड मॉर्निंग कहना है, अस्सलाम वालेकुम कहना है। तमाम हमारे सिख या क्रिश्चियन या अमेरिकन या जापानीज़ दोस्त हैं वो अस्सलाम वालेकुम कहना सीख जाते हैं जब हमें मिलते हैं, और हम भी उनको good day to you, cheers, ये वाली ग्रीटिंग इस्तेमाल कर लेते हैं। लैंग्वेज और फ्रेजेस क्या यूज़ होती हैं उस कल्चर में। अब हम पेरिस में थे, मुझे इतनी फ्रेंच आती है कि मैं बोल सकूं या समझ सकूं, लेकिन जिस तरीके से वो अपनी फ्रेंच बोलते थे, ईरान गए हमें फ़ारसी आती थी, लेकिन वो फ़ारसी में उस चीज़ को क्या कह रहे हैं वो उनकी आम ज़बान है, तो हम उनके जो लैंग्वेज और जुमले हैं वो सीख लेते हैं। ड्रेस कोड सीखते हैं, चीज़ें कैसे ख़रीदनी हैं, कैसे पैसे देने हैं, दुकान में कैसे जाना है, कैसे कतार बनानी है, सर्विसेज कैसे लेनी है। अगर आपने किसी जगह डॉक्टर को दिखाना है तो मुझे तो नहीं पता, मुझे तो पाकिस्तान का सिस्टम पता है, तो मैं वहाँ पे जी डॉक्टर का क्या तरीका है, फ़ोन करते हैं, अपॉइंटमेंट लेते हैं, हॉस्पिटल में चले जाते हैं, वेट करते हैं, मैंने कोई और सर्विस लेनी है, बाल कटाने हैं, पार्लर में जाना है, मैंने गाड़ी ठीक करानी है। तो मुझे इंग्लैंड में पहली दफ़ा पता चला कि गैराज में गाड़ी लेके जाना, उसको वो गैराज कहते हैं, हम कहते हैं जी मैकेनिक के जा रहे हैं। तो सर्विसेज तो लेनी पड़ती हैं, टैक्स पे करना है, बिल पे करने हैं वगैरह। फिर वहाँ की जो ट्रेडिशंस हैं वो भी लर्निंग में आ जाती हैं। मदर्स डे मनाया जा रहा है, हमारे कल्चर में नहीं था, या वुमेन डे नहीं था, या लेबर डे नहीं था, वो काफ़ी हद तक यूनिवर्सल हो चुका है। फूड के बारे में हम लर्निंग करते हैं, ये बनती कैसे है, जो पसंद आती वो खाते हैं, जो नहीं पसंद आती नहीं खाते। कुछ फूड ऐसी है कि जो हमारे कल्चर में आके बदल गई। अगर चाइना में लोग जो खाते हैं वो चाइनीज़ फूड हम नहीं खा रहे, हमारे यहाँ जो सूप और उनकी डिशेस बन रही हैं स्वीट एंड सार या कुछ, एक तो उसमें हलाल इस्तेमाल होना है, फिर उसमें मिर्चें हम और तरह की डाल देते हैं, हम सोया सॉस और तरह इस्तेमाल करते हैं, उसको पाकिस्तानी चाइनीज़ फूड मजाक में कहा जाता है। पिज़्ज़ा भी ऐसे हलाल फूड के ऊपर जो पिज़्ज़ा बन रहा है, तो हमारी लर्निंग होती है कि इनका ये खाना है, हम इसको अपने मुताबिक भी ढाल लेते हैं। त्यौहार हैं, सेलिब्रेशंस हैं, ईद हो गया, क्रिसमस हो गई, कोई और सेलिब्रेशन है, स्पोर्ट्स एंड गेम्स अडेप्ट हुई हैं एक से दूसरे कल्चर में, तो ये सारी लर्निंग जो है वो हम सीखते हैं। एक और चीज़ जो होती है वो ये कि कोई सर्विसेज या प्रोग्राम है उसको कंज्यूमर के कल्चर के मुताबिक ढालना है। इसमें मैं क्योंकि साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं, मेंटल हेल्थ सर्विसेज की मिसाल दूंगी। अगर कोई कंज्यूमर डिफरेंट कल्चर से है और वो आपकी सर्विस को अप्रोच करता है तो आपने अपनी सर्विस को उसके मुताबिक ढालना है। एक किसी कल्चर्स में है कि विमेन को विमेन अटेंड करेंगी, तो जब कोई बड़ी चेन बुटीक या ड्रेस वाले जो हैं वो दुकान खोलेंगे तो उसमें वो लेडीज़ की गारमेंट्स के लिए लेडी सेल्स पर्सन रखेंगे। इसी तरह मेंटल हेल्थ सर्विसेज के लिए आपको उसकी ज़बान बोलने वाला, उसके मूड को समझने वाला, जो वो बात बता रहा है अपने बारे में, उसको उसके कल्चर के हिसाब से समझने वाली काउंसलिंग सर्विस जो है वो अडाप्ट करनी पड़ेगी। डिफरेंट कल्चर्स की जो प्रोडक्ट्स हैं, जैसे मैंने चाइनीज़ फूड की मिसाल दी, मैकडोनल्ड की मिसाल दी, अब वो पूरी दुनिया में है, यूनिवर्सल है, लेकिन वो आपको डिफरेंट जो सिटीज़ में मिलेगा उसमें उन्होंने कोई ना कोई अपनी एडाप्टेशन की भी होगी। एक चीज़ जो Cultural Adaptation में स्टडी की गई है वो है एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस। जैसे पेरेंट्स का प्रोग्राम था अमेरिका में, तो बच्चे के जो बिहेवियर प्रॉब्लम थे उनको लगा कि जो अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी है उनके ऊपर इस प्रोग्राम का कोई असर नहीं हो रहा। यानी पेरेंट्स को बताते हैं कि बच्चों के बिहेवियर प्रॉब्लम को ये करना है, तो क्योंकि उनके कल्चर को हम नहीं जानते तो हम अमेरिकन कल्चर के मुताबिक उन्हें कह रहे हैं जी बच्चे के बिहेवियर को यूँ बेहतर करना है। That wasn't working, so they try to then first run a program by learning from them कि उनके कल्चर में बच्चे के बिहेवियर के लिए किस किस्म की प्रैक्टिसेस काम करेंगी, फिर प्रोग्राम बनाया, फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन की, फिर उसे स्टडी किया। तो ये है cultural adaptation of some services. Research findings ये कहती हैं कि ट्रीटमेंट ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, उसका फ़ायदा ज़्यादा होता है जब वो कल्चरली अडेप्टेड इंटरवेंशन होती है। आप एक थेरेपी ले जाएं और आप उसको एक स्कर्दू के गांव में जाके कहें कि जी हम इलाज कर रहे हैं डिप्रेशन का या एंग्जाइटी का, it has to be culturally adapted. हमने पहले भी एक मिसाल दी थी कि कुछ कल्चर में लो मूड का मतलब डिप्रेशन नहीं होता, तो आप अगर उसको डिप्रेशन की ट्रीटमेंट शुरू करें, हो सकता है कि वो सोबर हो, खामोश तबा रहना उस कल्चर का तरीका हो। तो बच्चे और उनकी फैमिलीज़ के ऊपर अगर कोई प्रोग्राम चलाना है तो उनके कल्चर को देख के, और अगर वो अप्रोप्रिएटली इम्प्लीमेंट हुआ है और दिया गया है तो वो एक बेहतर रिजल्ट देगा। इसके नीचे जो रेफरेंस है वो उस स्टडी की है जिसमें से मैंने ये वाली फाइंडिंग ली हैं।